मद्ध प्रदेश में चुनाओ नजदीक आ गई है चुनाओ नजदीक आते ही वा जैवीरू और गबर कहा से आ गई है बताते हैं आपको पूरी खबर लेकिन खबर सुनने के बाद आप कमेंट बॉक्स में अपनी राये जरूर रखें नमस्कार मेरा नाम है हमी सीरोटिया और आप देख रहे हैं भारत एक्सप्रिस MP मद्ध प्रदेश विदान सवाच चुनाओ में महश 15 दिन का समयशे से ऐसे में सियासी बयानवाजी भी तेज हो चली है मद्ध प्रदेश के मुकमंतरी शिवरास सिंग चोहन ने कॉंगरेस के दो पूर्व मुकमंतरी कमलनात और दि दिख विजे सिंग और कमनलात के बीच मन्मुटाओं की खबरे पिछले कुछ दिनों से सुर्कियों में और Iímकिर कुद अपिर नक्रम्रास सिंग पहले ही फो इसी इनके मन्मुटाओं की खबरें तेज हो चली है इसी भीक शिवरास सिंग् चोहान उन्होंने कहा यह जै और वीरु की जोड़ी है जिसे दिल्ली बुलाया गया है अब वो कहते हैं कि भाजपा भ्रह्म पहला रही है तो दिल्ली क्यों बुला रही है अब जै और वीरु की जोड़ी है जिसको दिल्ली बुलाया गया अब वो कहते हैं कि भाजपा भ्रह्म पहला रही है जैसा मेने अख़वारों में देखा भाजपा भ्रह्म पहला रही है तो फिर दिल्ली क्यों बुला रही है जै और वीरु जगर रहे हैं आपस में और ये लड़ रहे हैं लूट के माल के लिए जवर्विनों तो लूटते ही थे इनका जगला है लूट के माल के लिए पहले भी 2003 तक मिस्टर बंटा धार ने पूरे प्रदेश को लूटा तबाह और बरबाद कर दिया सवा साल में स्री कमलनाज जी ने दी मद्ध देश को लूट का अड़ा बना दिया था अब आगे कौन लूटे और कैसे लूटे उसमें हिस्सेदारी कितनी हो जगला इनका केवल इस बात का है और दिल्ली भी अब पता नहीं किन मुद्दों पर इनसे चर्चा कर रही लेकिन अ कॉंग्रेस के जे और वीरू जगण रही है आपसमें लूट के माल के लिए लड़ रही है जे और वीरू तो लूटते ही थे इनका जगड़ा लूट के माल के लिए है पहले भी 2003 तक मिनिश्टर बंटा ढाल ने पूरे पिरदेश को लूटा और बरवात कर दिया सबा साल मे श्री कमलनाथ जीव ने भी लूट का अड़ा बना दिया, अब दिल्ली भी पता नहीं इन पर किस मुद्दों पर चर्चा कर रही है, क्या दिल्ली भी इसमें शामिल है, मद्ध प्रिद्यस कॉंग्रेस के वरिष्ट नेताओं में अन्बन की खबरों के बीच आला कमान एक्ट का रही है, जिसे लेकर कल देर रात भी वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिए नेताओं के बीच बैटक हुई, इस बैटक में कॉंग्रेस संगटन प्रभारी केसी वेनु गोपाल भी शामिल हुए थे, कमलनाथ के बयान पर पलटवार करती हुए शिपराज ने कहा कि सोमबा उठाने वाला कहूं, वो सोयम कहते हैं, मैं निजी प्लेन में घूमता हूँ, अब निजी प्लेन किसान के पास तो होता नहीं है, मजदूर के पास तो नहीं होता, गरीब के पास नहीं होता, उनका एक पैर देश में रहता है, और एक पैर विदेश में रहता है, सेट को अत्याचार से त्रस्त है, अत्याचार के अंत का समय आ गया है, बाकि आप समझदार हैं, तो ये थी मद्ध प्रदेश की राजनीतिक हलचल, जिसमें अब जैवीरू और गबर जैसे केरेक्टर आ चुक है।